नमस्कार, मैं जम कहार, बेस्ट कामगार संघटना सरचिटणीस। कल से बेस्ट प्रशासन ने निर्णय लिया है कि प्रत्येक बसों के अंदर सभी यात्रियों के लिए खुला कर दिया गया है। उन्होंने ये फैसला लिया है कि हर सीट पर एक आदमी बैठेगा, मतलब दाएं और बाएं तरफ दोनों तरफ एक एक आदमी बैठेगा और पांच लोग स्टैंडिंग से जा सकते हैं। ये फतवा निकालने के पहले हमें ये सोचना पड़ेगा कि अगर बड़े पैमाने पर यात्री आते हैं, क्या कंडक्टर उसको रोक पाएगा? कंडक्टर के हाथ में या कंडक्टर की सुरक्षा के लिए कोई भी पीपीई किट नहीं दिया गया है। आज आप लोगों को मालूम होगा कि लगभग चौपन लोग बेस्ट के मजदूर का मृत्यु हुई है, लेकिन प्रशासन अभी तक उनके बारे में कोई भी जाहिर तौर पे डिक्लेयर नहीं किया है। एक तरफ 16 व्यक्तियों का उन्होंने ताबड़तोड़ से इनको पीएफ दे दो, ग्रेजुएटी दे दो, ये बात कही है, लेकिन 50 लाख का बीमा उनको मिलेगा इसके बारे में कोई भी सूचना अभी तक उन्होंने नहीं भेजी है। आज भी बेस्ट के अनेक मजदूर हॉस्पिटल में एडमिट हैं। आज कई मजदूर क्वारंटाइन हैं, उनकी फैमिली क्वारंटाइन है। कई लोगों का ऐसा मैसेज आता है कि वो अगर बीएसटी के डिपार्टमेंट को फ़ोन करते हैं तो उन्हें कोई भी सुविधा या कोई भी जानकारी या कोई भी मदद उन्हें समय पे नहीं दी जाती है और इस तरीके से बीएसटी का मजदूर परेशान है। और दूसरी तरफ ये फैसला लेकर के कि बेस्ट के अंदर सभी यात्रियों को खुली छूट देना चाहिए, सबको लेना चाहिए बस के अंदर, ये बीएसटी के मजदूरों के जीवन से खेलने का काम बेस्ट प्रशासन कर रही है और मैं उसका निषेध करता हूं। और हमने ये फैसला लिया है कि एक तरफ अपनी जो मांग है उस मांग को लेकर के सोमवार 8 तारीख को बड़े पैमाने पे सभी लोगों ने अपने जनरल मैनेजर को, प्रशासन को ईमेल किया जाए, व्हाट्सएप पे मैसेज भेजा जाए, उनके ट्विटर पे बताया जाए और उनको ये बताना चाहिए कि बीएसटी का मजदूर इन इन मांगों को चाहता है, क्योंकि आज सत्ता में बैठे हुए शिवसेना के लोग भी कुछ नहीं कर रहे हैं। आज सत्ताधारी शिवसेना होने के बावजूद लगभग 500 लोगों को चार्जशीट दिया गया है, ये पेपर वर्तमान पत्र में जाहिर हुआ है। मतलब एक तरफ लॉकडाउन की वजह से जो काम पे नहीं आ पा रहा है उनको आप चार्जशीट दोगे, दूसरी तरफ जो बेस्ट के अंदर जो काम कर रहा है, जो प्रतिदिन आ रहा है, उनके लिए कोई सुरक्षा की गारंटी नहीं है।
आज जो लोग मृत्यु हुए हैं उनके बारे में भी कोई भी सुरक्षा की गारंटी नहीं है, उनके फैमिली के बारे में कोई सोचने का विचार नहीं हो रहा है। और इस तरीके से बीएसटी के मजदूरों को एक तरफ से रास्ते पे लाने का काम बेस्ट प्रशासन कर रही है। और इसलिए मैं इतना ही निवेदन करूंगा, कल के दिन बड़े पैमाने पे लोगों ने ईमेल करें, एसएमएस करें, व्हाट्सएप पर मैसेज भेजें, ट्विटर पे भेजें, फेसबुक पे करें, क्योंकि आज अगर ये मीडिया, सोशल मीडिया की तरफ से हम लोग अपने डिजिटल इस आंदोलन को शुरुआत किया जाए और कुछ ही दिनों में अगर व्यवस्थापन फैसला नहीं लेती तो हमें रास्ते पे आकर के वापस एक बार फिर से सभी यूनियन को इकट्ठा ला करके, हम इकट्ठा हैं ही, लेकिन जरूरत है रास्ते पे आकर के इनको सबक सिखाने का। और जब तक मजदूर रास्ते पे उतरता नहीं है, मजदूर अपने सवालों के लिए लड़ता नहीं है, तब तक सरकार किसी के भी हो, फडणवीस की सरकार हो या हमारे उद्धव जी की सरकार हो, ये सरकार मजदूरों के बारे में कभी भी कोई सोची नहीं है। इसलिए आप सभी लोगों से मैं विनती करूंगा कि आप लोग फिर से एकजुट हो जाइए, आरोप पत्र के खिलाफ एकजुट हो जाइए, अपने मांगों के खिलाफ एकजुट हो जाइए और एक होकर के प्रशासन के खिलाफ कल बड़े पैमाने पे इस आंदोलन के अंदर, एक नए तरह के आंदोलन के अंदर शामिल होकर के अपने आक्रोश को, अपने निषेध को व्यक्त करें और आने वाले दिनों की लड़ाई के लिए तैयारी करें। इतना ही बोलकर धन्यवाद। इंकलाब जिंदाबाद। जय भीम, लाल सलाम।